तो भाई लोग the dust has been settled और हम लोगों ने फाइनली leo movie देख ली है। And indeed it is a theatrical experience जिसको सिर्फ बड़े पर्दे पर ही इंजॉय किया जा सकता है। लेकिन leo movie ने एलसीयू और उसके फ्यूचर के लिए बहुत सारे सवाल खड़े कर दिए हैं, क्योंकि leo movie में lokesh kanagaraj ने सिर्फ विक्रम ही नहीं बल्कि कैथी के भी रेफरेंसेस दिए हैं। इसीलिए आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं about the future of LCU and how Leo can change it forever. तो without further ado let's get started. Disclaimer, भाई लोग इस वीडियो में मैं leo movie से रिलेटेड बहुत सारे स्पॉयलर्स देने वाला हूं, तो अगर तुम लोगों ने अभी तक मूवी नहीं देखी है तो ये वीडियो यहीं छोड़ दो, कॉज मैं किसी के लिए भी इस मूवी का एक्सपीरियंस स्पॉइल नहीं करना चाहता। दी कनेक्शन, अब lokesh kanagaraj ने बहुत ही स्मार्टली leo movie में एलसीयू का कनेक्शन एम्बेड किया है, क्योंकि इन्होंने सिर्फ विक्रम से ही नहीं बल्कि कैथी से भी leo का कनेक्शन एस्टेब्लिश कर दिया इस मूवी में। अब leo में जब मार्केट में पार्थी पर हमला होता है, जिस फाइट सीक्वेंस के कुछ ग्लिम्प्स हमने leo के टीजर और ट्रेलर में भी देखे हैं, तो उसके बाद leo अपने एरिया के लोकल पुलिस स्टेशन में जाता है टू आस्क फॉर प्रोटेक्शन, लेकिन उसकी उस डिमांड को रिफ्यूज कर दिया जाता है। तो वो कलेक्टर से रिक्वेस्ट करता है कि उसके गांव से एक पुलिस वाला बुलाया जाए, और वहां आता कौन है? वहां आता है कैथी मूवी से नेपोलियन, जिसको ड्यूटी दी जाती है कि वो leo और उसकी फैमिली की प्रोटेक्शन करेगा। और यहाँ हमें यह पता चलता है कि leo movie कैथी के इवेंट्स के बाद एस्टैब्लिश्ड है, क्योंकि नेपोलियन के इंट्रोडक्शन वाले सीन में कैथी में हुए जेल के इंसिडेंट को रिकॉल किया जाता है कि कैसे उसने एक गैटलिंग गन से 50 बंदों को मार डाला था। और मूवी में थोड़ा आगे जाकर leo खुद नेपोलियन से पूछता है कि क्या उसने वाकई में गैटलिंग गन से 50 लोगों को मारा था, तो उसके जवाब में नेपोलियन leo को कहता है कि नहीं, मैंने तो सिर्फ बटन दबाने का बताया था, बाकी काम तो दिल्ली ने किया था। अब इस एक सीन से दो चीजें एस्टैब्लिश हो गई। पहली तो ये कि leo की एक्नॉलेजमेंट में ये बात आ गई कि इस यूनिवर्स में दिल्ली नाम का भी एक कैरेक्टर एग्जिस्ट करता है, और दूसरा कि हमारी थ्योरीज गलत साबित हुई कि leo शायद दिल्ली को पहले से जानता होगा। अब ये अजम्पशन हम लोगों ने इस बेस पर की थी कि कैथी मूवी में जब दिल्ली अपने पास के बारे में बता रहा होता है तो वो कहता है कि उसने एक बेकरी में काम किया था, और leo के अनाउंसमेंट वीडियो में भी हमें leo के कैरेक्टर का इंट्रोडक्शन एक बेकरी में कराया जाता है। लेकिन यहाँ पर नोट करने वाली बात यह है कि अगर leo दिल्ली को पहले से जानता होता तो जब नेपोलियन ने दिल्ली का नाम मेंशन किया था तब leo किसी किस्म का रिएक्शन जरूर देता, जिससे ऑडियंस को यह पता चलता कि leo और दिल्ली एक दूसरे को पहले से जानते हैं। लेकिन leo ने दिल्ली का नाम सुनकर ऐसे अनसुना कर दिया जिस जिंदगी में ये नाम वो पहली बार सुन रहा हो, विच प्रूव्स के leo और दिल्ली के पास्ट का कोई कनेक्शन नहीं है। विक्रम एंड leo, अब सबसे बड़ा धमाका तो lokesh kanagaraj ने किया है leo movie के एंड में, जब उन्होंने डायरेक्ट इंटरेक्शन दिखाई है leo और विक्रम के बीच में ओवर अ फोन कॉल। लेकिन ये इंटरेक्शन सिर्फ मूवी के एंड में ही नहीं है, बल्कि इसका बिल्टअप तुम्हें थ्रू आउट द मूवी नजर आएगा, लेकिन इसके ऊपर ध्यान शायद बहुत कम लोगों का गया हो। अब सबसे पहला सवाल जो विक्रम और leo की कॉन्वर्सेशन से खड़ा होता है वो ये कि आखिरकार विक्रम को पार्थी का पता कैसे चला और मोर ओवर उसको उसकी रियल आइडेंटिटी leo का कैसे पता चला? तो इसका आंसर है माया सुंदर कृष्णन का कैरेक्टर। अब शायद इस बात पर ध्यान किसी ने ना दिया हो, लेकिन सबसे पहले हम लोग माया सुंदरन कृष्णन के कैरेक्टर को leo की बेकरी में देखते हैं और उसके बाद एंड में जब विक्रम leo को कॉल करता है तो उस टाइम पर भी हम उनको कॉर्नर में बैठा हुआ देख सकते हैं। अब ऐसे में एक चीज तो क्लियर है कि विक्रम इस एलसीयू का निक फ्यूरी होने वाला है, जो इन सब कैरेक्टर्स को एक साथ लेकर आएगा फॉर द ग्रेटर गुड। और यहाँ पर मेरी थ्योरी ये है कि जैसा कि हमें बताया गया है कि एंटनी दास एंड हेरल्ड दास का बिजनेस भी बहुत बड़े लेवल पर था, तो वो भी विक्रम के रडार पर होंगे और अब विक्रम एक एजेंट है तो उसने नजर तो उन पर रखी भी होगी फॉर श्योर। ऐसे में जब एंटनी दास, हेरल्ड दास और leo का इशू एस्केलेट हुआ होगा तो उस दौरान विक्रम की नजर हर एक चीज पर रही होगी और उसे ये बात रियलाइज हुई होगी कि उसको leo चाहिए अपनी टीम में, और तभी उसने leo के एंड में leo को कॉल की। लेकिन यहाँ एक सवाल ये भी खड़ा होता है कि क्या ये कॉल करने वाला वाकई में विक्रम था? क्योंकि विक्रम मूवी के इंटरवल सीन में हमने देखा कि विक्रम अपना मास्क उतार चुका है और एंड में हम fahadh faasil के कैरेक्टर अमर को वही मास्क पहनते हुए देख सकते हैं। तो कहीं ऐसा तो नहीं कि fahadh faasil के कैरेक्टर ने वॉइस मॉड्यूलेशन का इस्तेमाल करके leo को कॉल की हो। दोनों ही पॉसिबिलिटीज में ये तो क्लियर है कि leo अपने हीरोज की साइड पर होगा, जिससे विलन्स के लिए मुश्किलें और ज्यादा बढ़ने वाली हैं। How Rolex fit into this narrative. अब भाई देखो, leo movie में एंटनी दास और हेरल्ड दास दोनों के मरने से एक बात तो कंफर्म हो गई है कि rolex ही इस एलसीयू का बिग डैडी थैनोस होने वाला है, क्योंकि leo के रिलीज से पहले बहुत स्पेकुलेशन चल रही थी कि इस मूवी में हमें चियान विक्रम या फिर रामचरण का कैमियो देखने को मिल सकता है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। विक्रम के एंड में हमने देखा है कि कैसे जब rolex विक्रम और दिल्ली के सर पर बाउंटी लगाता है तो विक्रम वहीं पर मौजूद होता है और उसका नया टारगेट अब rolex बन चुका है। लेकिन विक्रम को यह भी पता है कि rolex इस समुद्र की सबसे बड़ी मछली है जिसको ऐसे नहीं हराया जा सकता। इसके लिए उसको एक टीम की जरूरत है और अभी ये तो कंफर्म हो चुका है कि विक्रम 2 से पहले हमें कैथी 2 देखने को मिलने वाली है, तो उसमें हमें ये देखना बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा कि अदाई कलम और अंबू ने उस रात के इवेंट्स के बाद दिल्ली, नेपोलियन और उस जेल में फंसे हुए बच्चों के साथ क्या किया। दिल्ली खुद तो नॉर्थ इंडिया की साइड पर है, इतना तो हमें विक्रम मूवी से पता चल चुका है, लेकिन कैथी मूवी से जुड़े बाकी कैरेक्टर्स की लाइफ में उस रात की इवेंट से क्या बदलाव आया है ये शायद हमें कैथी 2 में दिखाया जा सकता है। अब देखो, rolex एक बहुत इंपॉर्टेंट और क्रूशियल कैरेक्टर है एलसीयू के लिए और दूसरी तरफ leo भी, क्योंकि ये बात तो मैं अपनी पिछली वीडियोस में भी कर चुका हूं कि leo और rolex के बीच में सबसे बड़ा कॉमन फैक्टर है उनका नेचर ऑफ बिजनेस। और जितने बड़े लेवल पर ये लोग दास एंड को कंपनी को चला रहे थे तो इस बात की भी पूरी पॉसिबिलिटी है कि rolex का और इनका आमना सामना हुआ हो और शायद यही वजह रही होगी कि विक्रम ने leo को अप्रोच किया होगा, क्योंकि उसको पता है कि यही वो बंदा है जो इस क्राइम की दुनिया के तौर तरीकों से वाकिफ है। और देखो, अभी तक हमें सिर्फ rolex दी कैरेक्टर से इंट्रोड्यूस कराया गया है, उसके एम्पायर से नहीं। वो कितना बड़ा है, कितना गहरा है और उसमें मेजर स्टेक होल्डर कौन कौन है, अभी तक ऑडियंस इन सब चीजों से अनजान है। और श्योरली ये सारी चीजें हमें के आने वाली मूवीज में देखने को मिलेंगी। अब एक थ्योरी में इंटरनेट पर बहुत स्पेकुलेट होते हुए देख रहा हूं कि हो सकता है कि rolex हेरल्ड दास का बेटा हो, लेकिन मुझे इस थ्योरी में इतना वेट नजर नहीं आता, क्योंकि जब हम Vikram में rolex को ये कहते हुए सुनते हैं तो उसको 27 साल लगे इस एम्पायर को खड़ा करने में और उसके बाप दादा उसके लिए कुछ नहीं छोड़कर गए थे, तो इट मींस कि उसका दास एंड फैमिली से पर्सनली कुछ भी लेना देना नहीं है। लेकिन it's Lokesh Kanagaraj and LCU, तो you never know. The conclusion, तो भाई leo ने एलसीयू को हमेशा के लिए चेंज कर कर रख दिया है। leo के आने के बाद एलसीयू के डायनामिक्स और पोटेंशियल फ्यूचर हमेशा के लिए चेंज हो गया है। अब ऐसे में lokesh kanagaraj एलसीयू के फ्यूचर को लेकर कौन सा राउट पकड़ते हैं और वो इन सारे कैरेक्टर्स को एक साथ कैसे लाकर खड़ा करेंगे, ये देखना एक इंटरेस्टिंग अफेयर रहेगा। और देखो इस टाइम पर एलसीयू की हाइप ऑल टाइम हाई पर है। leo ने अपने फर्स्ट डे पर सारे रिकॉर्ड तोड़कर रख दिए हैं, क्योंकि leo ने अपने पहले दिन पर 148.5 करोड़ का वर्ल्ड वाइड कलेक्शन किया है और इंडियन सिनेमा की हिस्ट्री में हाईएस्ट फर्स्ट डे ग्रॉसर की लिस्ट में फोर्थ नंबर पर अपना नाम रजिस्टर कर लिया है। और जैसा कि मैं पहले ना जाने कितनी बार ये बात कर चुका हूं कि इस मूवी में पूरी पोटेंशियल है थाउजेंड करोड़ क्लब में एंटर होने की, और जिस तरह का यूफोरिया leo ने इस टाइम पर बॉक्स ऑफिस पर क्रिएट कर दिया है उसको देखकर लगता है कि ये मूवी इजीली थाउजेंड करोड़ का मार्क क्रॉस करेगी। और हिंदी डब का प्रॉब्लम और नॉर्थ में मल्टीप्लेक्सेस के साथ इशू के बावजूद अगर leo बॉक्स ऑफिस पर इतनी एक्सप्लोसिवनेस दिखा रही है तो ये चीज आपको एलसीयू और thalapathy vijay की फैन बेस के बारे में बहुत कुछ बताती है। तो यार आज के लिए बस इतना ही। मुझे नीचे कमेंट्स में जरूर बताना कि तुम्हारा क्या सोचना है leo के बाद एलसीयू के फ्यूचर को लेकर, और तुम्हारी क्या थ्योरीज और ओपिनियंस हैं मुझे नीचे कमेंट्स के अंदर लाजमी बताना। और अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और बेल आइकन को भी प्रेस कर देना ताकि मैं जब भी कोई नई वीडियो अपलोड करूं तुम्हें पता चल जाए। और मैं मिलूंगा तुमसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए।
Hasta la vista, baby.